हेला फरेंड वेलकम टू माई यूटुब चैनल एया रहल केर आइम डॉक्टर मुहिनत्तर फिरेंड आज हम बात करने जा रहा है एविल इंजेक्शन की क्या इसका फैदे होते हैं कब इसका इसका इस्तमाल करा है इस वारे में विस्तार से करेंगे चाहिए एविल और आईवी दोनों तरीके से यूज़ किया जा सकता है आई आई एम और यानिके मास में और नसों में इसका इस्तमाल किया जाता है नसों में इसमें धीरे-धीरे हलके-हलके चड़ा जाता है मैनुफेक्ट्रिंग सफोनी इंडिया प्राइविट इंडिया लिमिटेड जान लेते हैं इसकी एम और पी तीन रुपए 20 पैसे इसकी एम और पी है दो एमर के इंजेशन होता है इसका इस्तमाल बहुत जादा ठन लगना छीके आना सुखाम होना कप-कपी चाड़ना एलर्जी हो जाना या दवाईयों का रेक्शन जिसकी बएसे शरीर में लाला चकते पड़ जाते हैं दाने उबर आते हैं कुजली हो जाती है जो दवाईयों का साइड इफेक्ट हो जा जाता है बहुत ही बड़ी एंजेक्शन है सरदी जुकाम ठंड लगना एलर्जी होना दवाईयों का साइड इफेक्ट हो जाना इस सब को दूर करने के लिए एविल एंजेक्शन का इस्तमाल किया जाता है यह इसे अपने आप इस्तमाल ना करें अपने नजडी की डॉक्ट यह जो है अडल्ट में दो एमल का इंजेश्चन दिन में एक बाल आया जा सकता है और जो अडल्ट नहीं है अट्ठार साल से कम उमर के लिए एक एमल इंजेश्चन का यूस किया जाता है ठैंक्स वाचिंग फार माई वीडियो मिलते हैं अपनी नेक्स वीडियो में